सो हे गाइस, welcome है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। So guys, airports authority of India की तरफ से एक और बड़ी वैकेंसी आ चुकी है, जिसके लिए इंटरेस्टेड कैंडिडेट ऑनलाइन ही अप्लाई कर पाएंगे। इस रिक्वायरमेंट के बारे में बात करें तो यह रिक्वायरमेंट आपकी नॉन एग्जीक्यूटिव कैडर्स के लिए होने वाली है, नॉर्दर्न रीजन के लिए, जिसके लिए आप यहां पर अप्लाई कर सकते हो। इन सभी स्टेट में आपका डोमिसाइल है तो आप यहां पर ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे। सीनियर असिस्टेंट ऑफिशियल लैंग्वेज के लिए, सीनियर असिस्टेंट फाइनेंस के लिए एंड सीनियर असिस्टेंट इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए। इस रिक्वायरमेंट के बारे में आपकी क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होने वाली है, कितनी सीट्स एबिलिटी और आपका क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, साथ ही साथ आपका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहने वाला है, इस टॉपिक पर सारी जानकारी आपको इस Notification में मिल जाएगी। इस Notification को आप हमारे टेलीग्राम चैनल से इजीली डाउनलोड कर सकते हो, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यदि आप एलिजिबल हो इस रिक्वायरमेंट के लिए और इंटरेस्टेड हो इस रिक्वायरमेंट में फॉर्म फिलअप करने के लिए, तो आप इस रिक्वायरमेंट के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कैसे कर सकते हैं। सो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाला हूं। सो वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा। इससे पहले गाइस मैं आपको बता दूं कि आपको AAI की तरफ से और भी दो रिक्वायरमेंट आ चुकी है, जिसके तहत आप यहाँ देख सकते हो official language and air traffic control के लिए यहाँ पर रिक्वायरमेंट है, जिसके लिए online form fill up procedure video भी मैंने बना रखा है, वह वीडियो आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। के साथ एक और रिक्वायरमेंट है, गेट के थ्रू इसकी सिलेक्शन होगी, जिसका डिटेल जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। सो इंटरेस्टेड और भी दो रिक्वायरमेंट में फॉर्म फिलअप करने के लिए तो आपको इस टॉपिक पर भी वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएगा, जाकर के वॉच कर सकते हो। सो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, इस रिक्वायरमेंट में फॉर्म फिलअप करने के लिए आपको इस वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। आपको इंपॉर्टेंट डेट्स बता दूं तो आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई 21/12/2022 से ही कर सकते हो। आपकी लास्ट डेट रहने वाली है 20/1/2023। बाकी इसके बारे में जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं आपको सारी जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। आप एक बार रीड आउट कर लेंगे, then I agree option पर टिक करेंगे एंड साइन अप स्टार्ट इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको पर्सनल डिटेल देनी होगी। आप जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो आपको तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, senior assistant official language, senior assistant finance and senior assistant electronics के लिए। जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट करेंगे, कोड आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। कैंडिडेट का जो भी कंप्लीट नेम था वो आप यहाँ पर फिल करेंगे, वैलिड मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल करेंगे एंड अपने मोबाइल नंबर को इस सेक्शन में कंफर्म भी कर लेंगे। बाकी आपको नीचे ईमेल आईडी फिलअप करनी है, अपनी ईमेल आईडी को आप यहाँ पर कंफर्म करेंगे। जो कैप्चा देखने को मिलता है एज it is आप यहाँ पर फिल करेंगे। सारी डिटेल फिल करने के बाद आप यहाँ सबमिट करेंगे। Then यहाँ पर आपको सारी डिटेल देखने को मिल जाएगी, सारी डिटेल चेक करेंगे and go to application form इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उसके रिगार्डिंग डिटेल देखने को मिल जाएगी। सेंटर आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा, जिस सेंटर पर जाकर के आपको एग्जाम देना होगा। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाएंगे, आप तीनों ही सेंटर को आप इस प्रकार से सेलेक्ट करेंगे। ये आपका प्रेफरेंस वाइज होगा। Then नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा यदि आपका डोमिसाइल चंडीगढ़, दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर या लद्दाख, मध्य प्रदेश, पंजाब, राजस्थान या उत्तर प्रदेश या उत्तराखंड है तब आप यहाँ पर इस ऑप्शन में यस ऑप्शन को टिक करेंगे, अदरवाइज नो ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आप एलिजिबल नहीं होते हो अप्लाई करने के लिए। यदि आपका डोमिसाइल इन सभी स्टेट्स में है तभी आप इस रिक्वायरमेंट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ से आप यहाँ यस ऑप्शन पर क्लिक कर लेंगे। Then आपका जो भी डोमिसाइल स्टेट होगा आप यहाँ पर ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट करेंगे। कैटेगरी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप जिस कैटेगरी से अप्लाई करना चाहते हो, general, OBC, SC, ST, EWS, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट करेंगे। जेंडर आपको मिल जाएंगे तो आप यहाँ से मेल फीमेल सेलेक्ट कर लेंगे। जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी आप यहाँ पर कैलेंडर की मदद से इजीली सिलेक्शन कर सकते हो। आप इसके अकॉर्डिंग आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करेंगे। Then यहाँ से मंथ सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से अपने डेट को सेलेक्ट करेंगे। जो भी आपकी डेट होगी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। फिजिकली हैंडीकैप्ड पर्सन हो तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। एक्स सर्विसमैन हो तो यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। एक्स सर्विसमैन हो किल्ड इन एक्शन में तो आप यस करोगे, अदरवाइज नो करोगे। Double A I internal candidate हो तो आप यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। अप्रेंटिसशिप कंप्लीट कर रखा है डबल ए आई में तो यस करेंगे, अदरवाइज आप यहाँ पर भी नो करेंगे। गवर्नमेंट या पी एस यू वर्कर हो तो आप यस करेंगे, अदरवाइज नो करेंगे। सारी डिटेल फिल करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट पेज में आपको यहाँ पर फादर डिटेल देनी है। फादर नेम आप यहाँ पर फिल करेंगे, मदर नेम यहाँ पर फिल करेंगे, मैरिटल स्टेटस मैरिड हो अनमैरिड हो अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। नेशनलिटी आपको इंडियन सेलेक्टेड मिल जाएगा। नीचे आपको कॉन्टैक्ट डिटेल देखने को मिल जाएंगे जो इजीली चेकआउट कर सकते हो। प्रेजेंट एड्रेस डिटेल आपको यहाँ पर देना है, जिसमें अपना कंप्लीट एड्रेस आप यहाँ पर फिलअप करेंगे, जो भी आपका एड्रेस होगा। Then यहाँ पर आप post office, police station fill up कर सकते हैं। कंट्री इंडिया सेलेक्टेड मिल जाएगा। आपकी जो भी स्टेट होगी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट करेंगे। सिटी आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, उसी अकॉर्डिंग आप अपनी सिटी को सेलेक्ट कर लीजिएगा। पिन कोड आपका जो भी होगा वो आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। पर सेक्शन में जो भी आपने प्रेजेंट एड्रेस दिया है वही आपका परमानेंट एड्रेस है, तो आप सेम एज it is यहाँ पर भी फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग परमानेंट एड्रेस भी फिलअप कर लेंगे। Then दोनों ही डिटेल फिलअप करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट पेज में आपको यहाँ पर अपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल देनी है, जिसमें आपको मैट्रिक की डिटेल, इंटरमीडिएट की डिटेल और ग्रेजुएशन की डिटेल देनी होगी। मैं यहाँ पर डमी डिटेल फिलअप कर लेता हूँ ताकि आपको बेटर जानकारी प्रोवाइड कर पाऊँ। सो गाइस, सबसे पहले आपको मैट्रिक की डिटेल देनी है, जिसमें आपका जो भी बोर्ड होगा जिससे आपने टेंथ कंप्लीट कर रखा है वो आप यहाँ पर देंगे। Then आपका जो भी सब्जेक्ट होगा यहाँ पर आप हर एक सब्जेक्ट के भी नेम दे सकते हैं, अदरवाइज आप यहाँ टेंथ के लिए ऑल जनरल सब्जेक्ट भी टाइप कर सकते हैं। इंस्टीट्यूट यानी आपका कॉलेज स्कूल नेम जो भी था वो आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। ईयर ऑफ पासिंग आप यहाँ ऑप्शन के अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। Then आपका परसेंटेज में था या फिर जीपीए में था वो आप यहाँ अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। जिसमें परसेंटेज में था तो परसेंटेज सेलेक्ट करेंगे और जितना भी परसेंटेज आपका आया था वो आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। इसी के बाद आपको इंटरमीडिएट डिटेल देनी है, जिसमें आपका जिस भी बोर्ड से इंटरमीडिएट कंप्लीट कर रखा वो आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में आप यहाँ पर भी जितने भी सब्जेक्ट थे आपके ट्वेल्थ में वह सारे सब्जेक्ट नेम भी आप यहाँ पर दे सकते हो। अदरवाइज इंटरमीडिएट फ्रॉम कॉमर्स आप या इस प्रकार से भी लिख सकते हो। जैसे ये कॉमर्स है तो कॉमर्स लिखोगे, साइंस था तो साइंस लिखेंगे, आर्ट्स था तो आप आर्ट्स लिख सकते हो। इस प्रकार से यहाँ पर लिखेंगे। आपका कॉलेज नेम यहाँ पर फिल करेंगे। ईयर ऑफ पासिंग ऑप्शन की मदद से सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे, परसेंटेज में था तो परसेंटेज सेलेक्ट करेंगे, जितना भी परसेंटेज आया था वो आप यहाँ पर फिलअप करेंगे।
इसी के बाद यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन की डिग्री देनी है, जिसमें डिग्री टाइप आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे, ग्रेजुएशन था या फिर बीकॉम था। जैसे कि मैंने यहाँ पर फाइनेंस के लिए अप्लाई कर रहा हूँ तो बीकॉम इंपॉर्टेंट है, तो हम यहाँ पर बीकॉम ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। स्पेशलाइजेशन में यदि आपका अकाउंट्स ऑनर्स था तो आप यहाँ अकाउंट्स ऑनर्स टाइप कर लेंगे। यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग सेलेक्ट करेंगे, जो भी आपका ईयर ऑफ पासिंग होगा। आपका इंस्टीट्यूट नेम जो भी था वो आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। परसेंटेज मार्क्स देखने को मिल जाएंगे, जितने परसेंट मार्क्स थे वो आप यहाँ पर जनरली फिलअप करेंगे। नीचे आपको देखने को मिल जाएगा यदि आपके ने कंप्लीट कर रखा है कंप्यूटर ट्रेनिंग कोर्स तीन से छः महीने वाला, तो यहाँ पर आप दे सकते हो। यदि आपने D C A, A D C A या फिर टैली के साथ सारी चीज़ कंप्लीट कर रखा है तो आप जनरली यहाँ पर यस ऑप्शन को टिक करेंगे। इसके बाद वर्क एक्सपीरियंस डिटेल देनी होगी। टू ईयर का वर्क एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है, इंपॉर्टेंट है, तो इसके लिए आप यहाँ पर भी यस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जो भी आपका वर्क एक्सपीरियंस होगा उसका डिटेल आपको यहाँ पर देना होगा। इसके लिए प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे। Then designation या फिर क्या पोस्ट था आपका जहाँ पर आप वर्क कर रहे थे उसका नेम आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। ऑर्गेनाइजेशन या फिर एम्प्लॉयर आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। किस डेट को आपने ज्वाइनिंग करा था वो आप यहाँ पर कैलेंडर की मदद से सेलेक्ट करेंगे एंड क्या आपका लिविंग डेट था वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इस प्रकार से सारे डिटेल फिलअप करने के बाद आप यहाँ सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। Then guys next page में आपको यहाँ पर पेमेंट करना होगा। जितने रुपए का पेमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, मैं आपको यहाँ पर बता दूं, general E W S O B C category से अप्लाई करते हो तो आपको हज़ार रुपये का पेमेंट करना होगा। Women candidate, S C, S T, P W D candidate, ex serviceman या फिर आपने अप्रेंटिसशिप कंप्लीट कर रखा है डबल ए आई से, तो आप यहाँ पर फ्री में अप्लाई कर पाएंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर देख लेंगे। Then आपका फी पेमेंट का ऑप्शन आता है, तो यहाँ से आप अपने पेमेंट को कंप्लीट करेंगे। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे डॉक्यूमेंट अपलोड का, जिसमें आपको यहाँ पर कुछ डिफरेंट टाइप के डॉक्यूमेंट अपलोड करनी है। स्टेप बाय स्टेप आप यहाँ पर देख सकते हो। सबसे पहले रिसेंट का पासपोर्ट साइज फोटो वो आपको यहाँ पर अपलोड करनी है। यहाँ पर आपको स्कैन किया हुआ सिग्नेचर अपलोड करना इंपॉर्टेंट है। वाइट पेपर पर ब्लैक पेन से सिग्नेचर किया हुआ होना चाहिए, वही आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। Then date of birth proof आप यहाँ पर मैट्रिक का सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट यहाँ पर अपलोड करेंगे। इसी के बाद ग्रेजुएशन का जो भी सर्टिफिकेट था वो आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको यहाँ अपलोड करना होगा। यहाँ पर आपको कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। जो भी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है आपके पास टू ईयर्स का, वो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना है। सारे डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। अपलोड करने के लिए click here to upload option पर क्लिक करेंगे। Then drop file here option पर क्लिक करेंगे। Then जहाँ पर भी आपने फोटोग्राफ या फिर जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड कर रहे हो वो आपने जहाँ पर भी रखा इस प्रकार से सेलेक्ट कर लेंगे, अपलोड हो जाएगा। आप यहाँ पर क्लोज कर लीजिएगा। अपलोड हो जाने के बाद आपको यहाँ अपलोडेड ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ठीक इसी प्रकार से आप सारे ऑप्शन में जा करके अपने सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड करेंगे। सारे डॉक्यूमेंट अपलोड होने के बाद डिक्लेरेशन में आपको कैप्चा देखने को मिलेगा, as it is fill up करेंगे, I agree option पर टिक करेंगे। Then preview देखना चाहते हो तो प्रीव्यू करके सारी डिटेल को चेक करेंगे। जब आपके सारी डिटेल सही है तब जाकर के आप यहाँ सबमिट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
एक पॉपअप देखने को मिल जाएगा। आप यहाँ पर ओके ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, देन आपको यहाँ पर प्राइवेसी नोटिस देखने को मिल जाएगा। सारी डिटेल आपके सही हैं जो आपने चेक कर रखी है, तो आप यहाँ I agree option पर क्लिक करेंगे, देन आपका एप्लीकेशन यहाँ पर सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा, जिसका पॉपअप देखने को मिल जाएगा। क्लोज कर लेंगे, देन यहाँ पर आपको एप्लीकेशन स्लिप देखने को मिल जाएगा। इस एप्लीकेशन स्लिप को आप फ्यूचर रेफरेंस के लिए प्रिंट कर लेंगे। यहाँ पर आपको प्रिंट ऑप्शन मिल जाएगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करके आप इस पेज को प्रिंट करके रख सकते हो या फिर डेस्कटॉप मोबाइल में सेव करके इजीली रख लोगे फ्यूचर रेफरेंस के लिए। सो गाइस, इस प्रकार से आप यहाँ पर देख सकते हो Airports Authority Of India के तरफ से आने वाली इस रिक्वायरमेंट के लिए आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हो। तो इस वीडियो की मदद से मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी इस रिक्वायरमेंट के बारे में। बाकी आपको यह Notification आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। एलिजिबिलिटी एंड क्राइटेरिया के बारे में जानना है तो आप इस Notification को एक बार रीड आउट कर लेंगे। सो चलिए आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक को लेकर के नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।